दोस्तो आज हम बनाएंगे वेज हाका नूडल्स जिसे चाव मिन भी कहा जाता है तो यह चिंक्स वेज हाका नूडल्स है यह कुछ इस तरीके से पैकाता है और यह 30 रुपीज में आएगा मैं यह दो ले रही हूँ सबसे पहले ही आपको क्या करना है गरम पानी करना है उसमे आप इसे तोड़कर आप यह गरम पानी में डाल सकते हैं और यह नूडल्स ना बहुत ही बढ़िया बनते हैं बहुत इजी है बनाना बस सबसे पहले यह जो नूडल्स जो कूक करना होता है वह सही से आपको आजाए ना तो नूडल्स बनाना बहुत ही आसान है बहुत ज़ ज़्यादा तेस में अलग लगता है इसलिए यहां पर देखिए जो नूरल्स है हमारे वह अच्छे से बन के तयार हो चुके हैं मतलब कुक हो चुके हैं हमने इसे बिल्कुल भी ज़्यादा और कुक नहीं किया है और साइट में मैंने रखा हुआ है ठंडा पानी तो गरम पा सारा पानी निकाल सको उसमें डाल दीचे और पूरा नूरल्स का इस तरीके से पानी निकाल कर लेना है आप देखिए यहां पर है मैंने लिए एक कड़ाई उसमें लिया है थोड़ा सा ओईल गरम होते ही डाला है बारी कटा हुआ गार्लिक यानि लसुन और यह इसमें जिं कैरोट यानि काचर शिमला मिर्च और यह हरी मिर्च जो पकोड़े में यूज की जाते है वह वाली हरी मिर्च है फिर पता गोभी फूल गोभी यह सारी चीज़े इसमें डाल देने है अब इसमें मश्रूम भी डाल सकते हो अगर आपको चिकन नूडल्स बनाने तो अब इस है इसमें डालने के बाद इसे अच्छा सेजवान चटनी अपको तो जे टेस्ट नल बहुत अच्छा आजाता है तो यह चिंग्स की सेजवान चतनी है इसको अचु से मिक्स कर दें फिर जो हमने नूडल्स बनाकर लिए वो डाल देंगे इसको अच्छे से मिक्स कर देजे तयार है आपके वीज हका नूडल्स बहुत आसान तरीके से बनते है और टेस्ट में तो बहुत बढ़िया बनते है तो इसको थोड़ा सा मिक्स करना आपको मुश्किल लगेगा लेकिन हो जाता है तो यहां पर देखे तयार है हमारे वेज हका नूडल्स तरूट आपके इस रेसिपी को और आपको ऐसी अच्छे रेसिपी देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलिए और आज की वीडियो के लिए मतलब यह आज की वीडियो के लिए आज की